हाय फ्रेंड्स, मैं आपका भाई राहुल कुमार तिवारी आपको तहे दिल से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आपका अपना YouTube channel government job maker पर। दोस्तों, खुद के ऊपर विश्वास रखो, खुद के ऊपर विश्वास रखो, फिर देखना एक दिन ऐसा आएगा, एक दिन ऐसा आएगा कि घड़ी दूसरों की होगी और समय आपका होगा। दोस्त, आज हम आपके सामने पता है क्या लेकर आए हैं, देखिए inequalities यानी असमानता। इससे पता है आपको, इससे आपके बैंक में और एसएससी में पूछिए मत, हद से ज्यादा सवाल आता है, आता ही आता है ना कि तो कोई गारंटी ही नहीं है कि नहीं आएगा। ठीक है, आज हम समझेंगे आखिर ये होता क्या है, मतलब कैसे इसको बनाएंगे, जब आपके एग्जाम में आएगा तो कैसे बनाएंगे। हड़बड़ाइए मत, मेरे साथ रहिए राहुल भैया के साथ। कैसे देखिएगा, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात हम आपको बताने जा रहे हैं कि इसमें ये, ये साइन दिखाई देगा, एक ये साइन दिखाई देगा और एक ये साइन दिखाई देगा। आप इससे तो एकदम परिचित होंगे, छोट-, छोटे से मतलब कि क्लास से ही आप पढ़ते आएंगे। ये बड़ा छोटा छोटा बड़ा इसे करके बराबर का, तो ये जो होता है ना, ये बड़ा का साइन होता है, ये बराबर का होता है और ये क्या होता है, छोटा का होता है। यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ये होता है बड़ा का साइन, ये तो आपको पता है बराबर, ठीक है, और ये होता है छोटा, ठीक है, ऐसे हो गया ये बड़ा बराबर और छोटा। तो ये जो साइन होता है कन्फर्म साइन होता है, कौन, ये कन्फर्म साइन होता है, ठीक है, इतना। अब आइए इसमें अब कुछ रिलेटेड में क्या आता है, एक बार ये साइन मिलता है आपको ऐसे ऐसे, ठीक है, यानी कि बड़ा और बराबर, और एक हो जाता है आपका ऐसे ऐसे। तो इसको आप क्या लिखेगा, आप इसको लिखिएगा बड़ा, ठीक है, पढ़िएगा मतलब बड़ा या बराबर, ये साइन बड़ा या बराबर, इसको छोटा या बराबर, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका कंफर्म साइन। तो ये क्या होगा, ये डाउटफुल होगा, ये डाउटफुल साइन होगा, मतलब ये कंफर्म नहीं होगा। ये कंफर्म होगा बड़ा बराबर छोटा, ये कंफर्म साइन में आएगा, और ये बड़ा या बराबर, ये छोटा या बराबर, इस तरह से होगा। आपके एग्जाम में जो inequalities से जो भी क्वेश्चन आएंगे तो इस तरह के साइन लगे होंगे, आपको दिखाई देगा। अब आइए कि इसको हम बनाते क्या है। सबसे पहले आपको हम आज बताएंगे मैजिक बॉक्स।
मैजिक बॉक्स, ये देखिए मैजिक बॉक्स क्या है, एकदम मस्त, ठीक है। ये हो गया आपका मैजिक बॉक्स। इसमें यहां पर होता है बड़ा का साइन, ठीक है। इसमें क्या होता है, यहां पर बड़ा का साइन होता है और यहां पर बराबर का साइन होता है, ठीक है। और यहां पर छोटा का साइन होता है। यहां पर क्या हो जाएगा, बड़ा बराबर का, और यहां पर छोटा बराबर का। इस तरह से ये मैजिक बॉक्स, ध्यान से देखिएगा, बड़ा बराबर बड़ा या बराबर, छोटा बराबर छो, और छोटा या बराबर, ये इस तरह से ऐसे बनता है रिलेशन इसका, और इसका रिलेशन ऐसे बनता है इस तरह से। यही हो गया आपका मैजिक बॉक्स, ठीक है। अब आइए इसका रिलेशन कैसे बनता है, आपको पहले हम रिलेशन बताते हैं। इसमें इसको मिटा देते हैं। तो देखिए अब इसमें क्या करेंगे, इसका रिलेशन देखिए कैसे बनता है, ठीक है। ये हो गया रिलेशन, यहाँ पर इसका वैल्यू क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, रिलेशन कैसे कैसे बनता है, कैसे इसका वैल्यू होता है। दोस्तों यदि आपके एग्जाम में बड़ा का साइन आ जाए, ठीक है, और इसके बाद फिर एक दूसरे में बराबर का आ जाए, ध्यान दीजिएगा, बड़ा आ जाए और बराबर आ जाए, तो आपका वैल्यू कहाँ पे चला जाएगा, बड़ा के साथ चला जाएगा। इस, इस तरह से होता है, बड़ा आ जाए और बराबर आ जाए तो वैल्यू किसके साथ जाएगा, बड़ा के साथ जाएगा। ऐसे इस तरह से रिलेशन बनेगा। यदि आपके एग्जाम में बड़ा आ जाए, ठीक है, और बड़ा के साथ साथ में यहां भी बड़ा आ जाए, यहां भी बड़ा, यहां भी बड़ा, तो क्या होगा, रिलेशन जाएगा आपका बड़ा के साथ, इस तरह से यही रिलेशन है, ठीक है। यदि बड़ा बराबर आ जाए और यहाँ पे बड़ा आ जाए तो भी रिलेशन जाएगा कहाँ, बड़ा के साथ जाएगा, ऐसे, ठीक है। यदि आपके एग्जाम में बड़ा आ जाए और यहाँ पर ये आ जाए, बड़ा बराबर आ जाए, देखिए, तो भी आपका रिलेशन कहाँ जाएगा, बड़ा के साथ जाएगा। ये बड़ा के साथ एक का वैल्यू है, ध्यान दीजिएगा, यहां पर एक रहेगा और एक यहाँ पे रहेगा, एस्टिमेट स्टेटमेंट रहता है, ठीक है, और, और कंक्लूजन रहता है, यानी कि कथन और निष्कर्ष रहता है। तो इस तरह से इसका रिलेशन बनता है। जब ये दे दे, ये दे दे, तो ये हो जाएगा आपका वैल्यू, ठीक है, इस तरह से बड़ा के लिए। अब, अब आइए छोटा के लिए क्या आपका रिलेशन होता है, छोटा के लिए देख लीजिए थोड़ा सा रिलेशन, उसके बाद हम कुछ एग्जाम्पल लेंगे, ठीक है। छोटा में आइए, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर ये छोटा का साइन आ गया और फिर बराबर का आ गया, तो हमेशा कहाँ जाएगा, छोटे के साथ जाएगा। अगर छोटा बराबर आ गया और फिर ये आ गया, छोटा आ गया, तो भी कहाँ जाएगा, छोटे के साथ जाएगा, ठीक है। यदि बराबर आ गया यहाँ पर और यहाँ पर छोटा क्या आ गया, फिर भी कहाँ जाएगा, छोटे के साथ जाएगा। मतलब इस तरह से ये रिलेशन बनता है, ठीक है। अब हम आइए आपके सामने एग्जाम्पल लेकर आते हैं।
आइए इस सवाल को आप देखिए किस तरह से। यहाँ पर आपके एग्जाम में अगर दिया रहेगा इस तरह से स्टेटमेंट, ठीक है, यानी कि कथन, तो कथन में दिया है कि P बड़ा है Q से और फिर बोल रहा है कि Q बड़ा बराबर है किससे, R से। Q क्या है, बड़ा या बराबर है R से। ये हो गया आपका स्टेटमेंट यानी कि कथन। और यहाँ पर इसका निष्कर्ष दिया होगा, ठीक है, एक दो तीन गो निष्कर्ष दिया है, ठीक है, और इस तरह से यहाँ पर दिया है आपका ऑप्शन कि इसमें से कौन सा सही हो सकता है। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि कैसे हम इसका मतलब कि कैसे इसका रिलेशन बनेगा और इसका वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या साइन दिखा रहा है, बड़ा और फिर बड़ा बराबर, यानी कि जब भी रिलेशन बनेगा यहाँ पर देखिए तो किसे किसमें आएगा, इसमें आएगा। तो देखिए ये बड़ा और ये बड़ा या बराबर, तो किसमें जाएगा रिलेशन, इसमें जाएगा। चलिए इसको सेट करते हैं। यहाँ पर जो P है क्या है, बड़ा है Q से, और Q बड़ा बराबर है R से, यानी कि आपका रिलेशन किसमें जाएगा, इसमें जाएगा। ध्यान दीजिएगा, यानी कि इधर आएगा। यहाँ पर क्या बोल रहा है कि P बड़ा है R से, P क्या है, R से बड़ा है। देखिए तो ये रिलेशन दिखाई दे रहा है इधर, हाँ तो हाँ, तो क्या हो जाएगा आपका, ये निष्कर्ष सही हो जाएगा। यहां पर आइए इस पे, ये क्या बोल रहा है कि P छोटा है, P क्या है, छोटा है Q से। देखिए तो यहां पर ये बन रहा है, नहीं बन रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब आइए यहां पर कि Q बड़ा या बराबर है R से, Q ये देखिए ये तो यहां से ही मिल गया, यानी क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। तो मेरा ऑप्शन एक और तीन क्या है, दोनों सही होगा। किसी में दिया है, केवल एक ऑप्शन सही है, एक और दो सही है, एक और तीन, देखिए यहां पर मिल गया, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी यदि तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe जरूर कीजिए, ठीक है, और दोस्तों तक इस लिंक को Share कीजिए, और इसमें हम आपके सामने एक से एक सवाल लेकर के आएंगे, आपको समझाएंगे। Thank you, धन्यवाद।